नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अभी शेक पुंडिर इस वक्त की सबसे बड़ी खबर दिल्ली से आ रही है जहां सुप्रीम कोट में जो गिरफतारी को याचिका देते हुए अरविंद केजरिवाल ने याचिका दाकिल की थी वो आमादमी पार्टी ने वापस ले ली है इस की बड़ी खबर जो याचिका सुप्रीम कोट में डाली गई थी कि केजरिवाल की गिरफतारी ना हो जिस बात को चुनोती दी गई थी वो याचिका आमादमी पार्टी ने वापस ले ली थी हाला कि जिस वक्त रात को सबानो बजे अरविंद केजरिवाल की गिरफतारी की उसी वक्त जो अरविंद केजरिवाल की लीगल टीम थी वो सुप्रीम कोट के दरोजे पर पहुँची थी उसमें सुप्रीम कोट का दरोजा खटाया था रात को ही मामला लिस्टिंग करवाने की बात कही गई थी कि रात को ही जितनी जल्द हो सके उसकी सुनवाई आमादमी पार्टी चाहती थी कि सुप्रीम कोर्ट में हो जाए लेकिन रात के वक्त मामला लिस्टिंग नहीं हो पाया और उसकी सुनवाई नहीं हो पाया लेकिन यह एक बड़ी खबर ये है कि जिस वक्त मामला सुप्रीम कोट में आमादमी पार्टी सुनवाना चाहती थी तो लगातार खबर ऐसी आ रही थी कि सुप्रीम कोट में आमादमी पार्टी की जो लीगल टीम थी वो नहीं पहुँची थी जो आमादमी पार्टी के वकील थे जो अर उनी जल्दी इस मामले की सुनवाई की जाएगी लेकिन अब बहुत बड़ी ख़बर निकल कर सामने आई है कि अरविंद केजरिवाल ने अपनी याची का वापस ले ली है मतलब अब जो उन्होंने सुप्रीम कोट के सामने अरजी लगाई थी कि उनकी गिरफतारी नहीं होनी चाहिए अब वो याची का उन्होंने वापस ले ली है मतलब डाल में कुछ काला नहीं है डाल पूरी ही काली है आज ढ़ाए बज़े अरविंद केजरिवाल की पेशी होनी है इससे पहले अगर आपको बताऊं तो जो सुबूत इडी अरविंद केजरिवाल के घर से लेकर गई थी उन सबूतों में धेर सारे ऐसे जो है सूत्रों के अवाले से ऐसी खबर है कि वो डेड़ सो पन्नों की एक रिपोर्ट मिले डेड़ सो कागजात मिले हैं जिसमें कुछ एडी अधिकारियों के नाम पते और ठिकाने भी शामिल थे तो इस वक्त की सबसे बड़ी पार्टी तमाम तरीके के आरोप लगा रही है बीजेपी पर आरोप लगा रही है और वो कह रही है कि ये गिरफतारी अस्समयधानिक थी लेकिन अब जब अर्विंद केजरिवाल की सुप्रीम कोर्ट से जो याचिका थी वो वापस ले ली गई है उसके बाद ऐसा लग रह है कि पीमले कोट में जब अर्विंद केजरिवाल की पेशी होगी और एडी ज्यादा से ज्यादा दिन की रिमांड मांगेगी क्योंकि के कवीता के जिनके अभी पिछले हफ्टे की रफतारी हुई थी और कल तक जिनके रिमांड है इडी के पास उन्हें उन्हें जो है उनक के इजरिवाल ये बहुत बड़े नाम थे जिनकी सराबनीती मामले में गिरफ सारी हुई है तो इस वक्त की समसे बड़ी खबर यही है के रविंद के इजरिवाल ने सुप्रीम कोट से याची का वापस ले ली है